तो अब इसके पश्चात हम आगे आ, हमारा अगला बिंदु है पर्यावरणस्य रक्षणम। पर्यावरण ये हमारे जीवन का बहुत महत्वपूर्ण, हमारे जीवन क्यों, पूरी प्रकृति के लिए बहुत महत्वपूर्ण है, सभी जीव जंतुओं के लिए। तो पर्यावरण की रक्षा के संदर्भ में हमें यदि किसी से बात करना है तो किस तरह से बात किया जा सकता है, ये आइए हम इसको सुनते हैं पर्यावरणस्य रक्षणम वार्तालापः के अंतर्गत।
भो प्रिये, त्वं किं पश्यसि?
एतान् वृक्षान् पश्यामि।
एतान् वृक्षान् के आरोपितवन्तः?
अस्माकं पूर्वजाः आरोपितवन्तः।
अस्माकम् अपि कर्तव्यं वर्तते वयम् अपि पादपान् रोपयामः।
त्वं सत्यं कथयसि।
किं त्वं फलानि खादितुम् इच्छसि?
आम्।
तर्हि त्वम् अपि एकं पादपम् आरोपय।
प्यारे बच्चों, आपने देखा किस तरह से पर्यावरण पर आधारित दो मित्र हैं, पूजा और प्रिया। ये दोनों आपस में किस तरह से बात करते हैं। वास्तव में इनका जो बातचीत है इसको आपने सुना और समझा भी होगा। मैं इसको आपको समझाने का प्रयास करता हूं। आइए देखते हैं। पूजा कहती है, भो प्रिय तुम किम पश्यसि, तुम क्या देख रही हो? हे प्रिया, तुम क्या देख रही हो, ऐसा पूजा कहती। तब प्रिया कहती है, एतान वृक्षान पश्यामि, इन वृक्षों को देख रही हूं। होता क्या है कि ये दोनों मित्र जो हैं, पूजा और प्रिया, किसी बगीचे में टहल रहे हैं जहां पर बहुत सारे पेड़ पौधे लगे हुए हैं और उन पेड़ पौधों में बहुत सारे फूल और फल भी लगे हुए हैं। तो उनको देख करके वे दोनों आपस में बातचीत करते हैं, वार्तालाप करते हैं। तो वहां का यह दृश्य है। तो पूजा कहती है, भो प्रिय त्वम किम पश्यसि, हे प्रिया तुम क्या देख रही हो? उनके द्वारा ऐसा पूछे जाने पर प्रिया कहती है, एतान वृक्षान पश्यामि, मैं इन वृक्षों को देख रही हूँ जो आजू बाजू चारों तरफ वृक्ष ही वृक्ष दिखाई दे रहे हैं, जिसमें फूल और फल सब लगे हुए हैं। तब पूजा कहती है, एतान वृक्षान केन के आरोपितवन्तः, एतान वृक्षान के आरोपितवन्तः, इन पौधों को, इन पेड़ पौधों को किन्होंने यहाँ लगाया है, रोपित किया है। तब प्रिया कहती है, अस्माकं पूर्वजाः आरोपितवन्तः, हमारे पूर्वजों ने इन पेड़ पौधों को लगाया है।
तब पूजा कहती है, अस्माकम अपि कर्तव्यम वर्तते, वयम अपि पादपान रोपयाम। हमारा भी यह कर्तव्य है कि हम भी पौधों को रोपें। हमारा कर्तव्य है कि नहीं? आप लोग पौधारोपण करते हैं कि नहीं करते हैं? आज हम पौधारोपण करेंगे तब तो हमारा पर्यावरण सुरक्षित होगा। तो यही पर्यावरण के विषय में, हाँ, जिस तरह से आप पौधों का रोपण करते हैं, विशेषकर वर्षा काल में वर्षा का रोपण जो है अच्छा माना जाता है, क्योंकि इस समय पौधों की अधिक देखभाल करने की आवश्यकता नहीं होती है। प्रकृति के द्वारा उसका पोषण सरलता से और सहजता से वर्षा के माध्यम से किया ही जाता है। तो हमें भी पौधे रोपने चाहिए। तो इसी विषय पर बातचीत करते हैं। अस्माकम अपि कर्तव्यम वर्तते वयम अपि पादपान रोपयाम। हमारा भी यह कर्तव्य है कि हम भी पौधों को रोपें, ऐसा पूजा कहती है। और फिर प्रिया कहती है, त्वम सत्यम वदसि, त्वम सत्यम कथयसि, तुम सही कह रही हो, वास्तव में ये हम सबका भी कर्तव्य है। निश्चित रूप से हम सबका भी कर्तव्य है कि हम भी पौधों का रोपण करें। पूजा कहती है, किम त्वम फलानि खादितुम इच्छसि, क्या तुम फलों को खाने की इच्छा रखती हो? यहाँ बहुत सारे फूल और फल लगे हुए हैं, क्या इनमें से कुछ फल तुम खाना चाहती हो? तब प्रिया कहती है, आम। आम का मतलब होता है हाँ, हाँ, निश्चित रूप से मैं कुछ फलों को खाना चाहती हूँ, चखना चाहती हूँ, ऐसा प्रिया कहती है। तब पूजा कहती है, तर्हि त्वम अपि एकम पादपम आरोपय। यदि तुम फल खाने की इच्छा रखती हो, ये अच्छी बात है, लेकिन इसके लिए तुमको क्या करना पड़ेगा? तुमको एक पौधे का रोपण करना पड़ेगा। तर्हि त्वम अपि एकम पादपम आरोपय, तब तुम भी एक पौधे का रोपण करो, अर्थात एक पौधा लगाओ। क्यों? क्योंकि जिस फल को तुम खाना चाहती हो वो फल हमारे पूर्वजों के द्वारा लगाए गए पौधों में है। तो आज तुम जिस पौधे को लगाओगी कल वह वृक्ष बनेगा, तब उसमें पुनः फल और फूल आएंगे, जिसे आने वाली जो पीढ़ियां हैं वे उनसे लाभान्वित होंगी। जिस तरह से पूर्वजों के द्वारा लगाए गए पौधों से आज हम लाभान्वित हो रहे हैं, इसी तरह हमारा भी कर्तव्य है कि हम पर्यावरण की रक्षा करें, उसके संवर्धन में अपना योगदान दें। ये कब संभव होगा? जब हम और आप पौधे रोपण में अपनी भागीदारी सुनिश्चित करेंगे। तो निश्चित रूप से ये जो वार्तालाप का अंश है, इसके माध्यम से हम में पर्यावरण के प्रति एक संचेतना उत्पन्न होती है। चलिए अब हम आगे क्रीड़ा विषय संभाषणम, खेल खेल में किस तरह से या कहें कि खेल के संदर्भ में किस तरह से आपस में संभाषण किया जा सकता है, वार्तालाप किया जा सकता है, इसके विषय में हम एक संवाद सुनते हैं, एक संभाषण सुनते हैं क्रीड़ा विषये संभाषणम के अंतर्गत। क्रीड़ा विषये संभाषणम। प्रखर, भवान् कुत्र गच्छति?
अहम् उद्यानं प्रति गच्छामि।
किमर्थं?
क्रीडनार्थं।
प्रातः काले क्रीडनं मह्यम् अपि रोचते।
तर्हि भवान् मया सह एव चलतु।
नहि, अहं स्वपित्रा सह उपवने गच्छामि।
उचितं श्वः आवां प्रातः क्रीडनाय उद्यानं प्रति गमिष्यावः।
प्यारे बच्चों, अभी आपने सुना प्रवर और प्रखर, ये दोनों मित्र हैं। दोनों मित्र जो हैं खेल के विषय में, क्रीड़ा के विषय में आपस में किस तरह से वार्तालाप करते हैं। निश्चित रूप से खेल हम सबके लिए आवश्यक है, हमारे शरीर के संवर्धन के लिए, हमारे शरीर के पोषण के लिए और मानसिक विकास के लिए। आप सभी खेल खेलते हैं ना? हाँ, खेल में बढ़ चढ़कर भागीदारी आप करते हैं, करना भी चाहिए। तो प्रवर जो है अपने मित्र प्रखर से कहता है, प्रखर भवान कुत्र गच्छति? हे प्रखर, तुम कहाँ जा रहे हो? उसके प्रवर के द्वारा इस तरह से पूछे जाने पर प्रखर कहता है, अहम उद्यानम प्रति गच्छामि, मैं उद्यान की ओर जा रहा हूं। प्रवर कहता है, किमर्थम, किस लिए जा रहे हो? तब उसके द्वारा ऐसा पूछे जाने पर प्रखर कहता है, क्रीडनार्थम, मैं खेलने के लिए जा रहा हूं। प्रवर कहता है, प्रातः काले क्रीडनम मह्यम अपि रोचते, प्रातः काल खेलना मुझे भी अच्छा लगता है। इस तरह से प्रवर कहता है। प्रवर के द्वारा इस तरह से कहे जाने पर प्रखर कहता है, तर्हि भवान मया सह एव चलतु, यदि ऐसा है तो तुम भी मेरे साथ चलो, इसी समय चलो। प्रवर कहता है, नहीं, अहम स्वपित्रा सह उपवने गच्छामि, मैं अपने पिता के साथ इस समय उपवन जा रहा हूँ, बगीचा जा रहा हूँ, उद्यान जा रहा हूँ। किस लिए? भ्रमण के लिए, इसलिए अभी खेलने के लिए मैं नहीं आ सकता, ऐसा प्रवर कहता है। तब प्रखर कहता है, उचितम स्वः आवाम प्रातः क्रीडनाय उद्यानम प्रति गमिष्यावः। अच्छा ठीक है, कल हम दोनों खेलने के लिए उद्यान की ओर जाएंगे। तो इस तरह से इन दोनों के मध्य, प्रखर और प्रवर के मध्य ये बातचीत होती है, किस लिए? क्रीड़ा विषय पर आधारित। प्यारे बच्चों, आप यहाँ देख रहे हैं अहम उद्यानम प्रति गच्छामि, यह जो वाक्य आया है उद्यान की ओर जाता हूं। उद्यान की कहते हैं, यहाँ षष्ठी विभक्ति का प्रयोग होना चाहिए, लेकिन प्रयोग हुआ है द्वितीय विभक्ति का। द्वितीय विभक्ति का प्रयोग क्यों हुआ? क्योंकि यहाँ पर प्रति का का प्रयोग हुआ है। प्रति एक अव्यय पद है, प्रति योगे द्वितीया। प्रति का प्रयोग जब होता है तब वहां पर द्वितीय विभक्ति का प्रयोग किया जाता है। इसलिए अहम उद्यानम प्रति गच्छामि, यहाँ उद्यान में द्वितीय विभक्ति का प्रयोग किया गया है। इसी तरह से आप देख रहे हैं अलग अलग वाक्य हैं। तर्हि भवान मया सह एव चलतु, नहीं अहम स्वपित्रा सह उपवने गच्छामि। सह का प्रयोग जब होता है, देखिए सह जैसे कहते हैं तो दो प्रकार से आप देखते हैं। एक जिसमें विसर्ग लगा हुआ होता है सह, इसका मतलब होता है वह, पुल्लिंग में प्रयोग होता है। और दूसरा होता है स ह, इसका तात्पर्य होता है साथ। तो स ह का प्रयोग जब किया जाता है सह का, तब वहां पर तृतीय विभक्ति का प्रयोग होता है। सह योगे तृतीया, ये उपपद विभक्ति के अंतर्गत आप ये नियम देखेंगे। तो यहाँ जहां कहीं पर भी स ह का प्रयोग होगा तो उसके वह जिस शब्द के साथ लगता है उसमें तृतीय विभक्ति का प्रयोग होता है। इसलिए आप देख रहे हैं मया, मया जो कहते हैं ये अस्मद, इसका मूल शब्द है। अस्मद का तृतीय विभक्ति एक वचन का रूप बनता है मया। तो मया सह एव चलतु, इसका तात्पर्य हुआ मेरे। और इसी तरह से हम दूसरा वाक्य देखते हैं, नहीं अहम स्वपित्रा सह उपवने गच्छामि। तो यहाँ पर भी पितृ मूल शब्द है, पितृ शब्द तृतीय विभक्ति एक वचन, इसका रूप बनता है पित्रा। तो सह योगे तृतीया, इस नियम का यहाँ पालन हुआ है। इसलिए मयक और पित्रा इन दोनों शब्दों में तृतीय विभक्ति का प्रयोग हुआ है। तो प्यारे बच्चों, अभी हमने देखा क्रीड़ा विषय संभाषणम के अंतर्गत किस तरह से दो बच्चे जो हैं, दो मित्र हैं, प्रवर और प्रखर जो है वो खेल के विषय में एक सार्थक संवाद कर पाते हैं, बातचीत कर पाते हैं। और अब हम इसके पश्चात घर में देखते हैं माता और पुत्र के बीच में किस तरह से संभाषण होता है। माता पुत्रयोः संभाषणम के अंतर्गत तो आइए सबसे पहले माता पुत्रयोः संभाषणम, यह जो वार्तालाप का अंश है, इसको हम सुनते हैं।
मोहित, किं करोषि त्वम्?
संस्कृतं पठामि मातः।
त्वया भोजनं कृतं किम्?
आम्।
आपणं गच्छसि किम्?
मातः शीघ्रं गच्छामि। किम् आनयानि ततः?
प्यारे बच्चों, अभी आपने माता पुत्रयोः संभाषणम का अंश देखा, किस तरह से माता और पुत्र आपस में संवाद कर रहे थे। तो आइए, ये अंश आपको समझ में आया होगा, एक बार हम समझने का प्रयास करते हैं। बच्चों, आप जानते हैं घर में जब हम रहते हैं तो माता से, पिता से, भाई से, बहन से सबसे चर्चाएँ होती हैं, वार्तालाप होता है। बच्चे जो हैं माता के अप, सबसे नज़दीक होते हैं, सबसे निकट होते हैं, आत्मीय संबंध होता है माता से। माता को भी कहीं जाना होता है तो बच्चों से ज़रूर पूछते हैं, बच्चा ने खाया है कि नहीं खाया है, कहीं जाना है तो साथ जाओगे क्या? इस तरह की माता जो है अपने बच्चों से निश्चित रूप से पूछती, आपसे भी पूछते होंगे, है ना? हाँ, तो ऐसे ही माता जो है अपने पुत्र से संवाद करती है, वार्तालाप करती है। तो कैसे वार्तालाप करती है? माता जो है अपने पुत्र से कहती है, क्या कहती है? मोहित, अच्छा, माता और पुत्र, पुत्र का नाम है मोहित। तो माता जो है मोहित से कहती है, मोहित किम करोसि त्वम, तुम क्या कर रहे हो? तो माता के द्वारा ऐसा पूछने पर पुत्र कहता है, संस्कृतम पठामि मातः, मैं इस समय संस्कृत पढ़ रहा हूँ माता, ऐसा पुत्र कहता है। फिर माता कहती है, त्वया भोजनम कृतम किम, क्या तुमने भोजन कर लिया है? ऐसा तो नहीं कि जब से विद्यालय से आए हो तब से केवल केवल पढ़ाई कर रहे हो, अध्ययन कर रहे हो। नहीं, देखिए आप भी पढ़ाई करते हैं, अध्ययन करते हैं, ठीक है, लेकिन समय समय पर भोजन करना भी आवश्यक है। तो माता जो है ऐसे ही अपने पुत्र के विषय में चिंता करते हुए कहती है, त्वया भोजनम कृतम किम, क्या तुमने भोजन कर लिया है? माता जब पूछती है तब पुत्र कहता है, आम, हाँ मैंने भोजन कर लिया है। तब माता कहती है, आपणम गच्छसि किम, क्या तुम बाजार जाओगे? माता जब कहती है तब पुत्र कहता है, चलिए इसी बहाने माता की थोड़ी संगति मिल जाएगी तो अवश्य जाऊंगा। इन्हीं भावनाओं को लेकर पुत्र कहता है, माता शीघ्रम आगच्छामि, मैं जल्दी से आ रहा हूँ, अभी अध्ययन कर रहा हूँ, अपना पुस्तक कापी समेट लेता हूँ और फिर आपके साथ बाजार जाने के लिए आ रहा हूँ। किम आनयानि ततः, वहाँ से हम क्या लाएंगे, वहाँ से हमें क्या लाना है, ऐसा पुत्र जो है माता से कहता है। तो इस तरह से माता और पुत्र के मध्य एक सुंदर और मधुर वार्तालाप का दृश्य हमारे सामने आया और आप समझे, निश्चित रूप से आप भी इसी तरह से अपने घरों में छोटे भाई, बड़े भाई, बहन, माता, पिता, जो भी संबंधी घर में हैं, उनके साथ इस तरह से सरल सरल शब्दों में वार्तालाप करने में समर्थ हो सकते हैं।
और आइए अब हम नगर भ्रमणम, नगर में भ्रमण, नगर का भ्रमण के विषय में एक वार्तालाप सुनते हैं। और ये वार्तालाप कर रहे हैं पराग और भूपेश। किस तरह से नगर भ्रमण के विषय में ये दोनों मित्र आपस में वार्तालाप करते हैं, तो ये दृश्य हम पहले सुन, देखते और सुनते हैं। नगर भ्रमणम। नगर भ्रमणम। भूपेश, त्वं भ्रमणाय कुत्र गमिष्यसि?
कोरबा नगरं प्रति गमिष्यामि।
कदा गमिष्यसि?
ग्रीष्मावकाशे अहं गमिष्यामि।
केन यानेन?
रेलयानेन।
कोरबा नगरं किमर्थं प्रसिद्धम्?
अत्र राष्ट्रीयतापविद्युत्केन्द्रमस्ति, अत एव प्रसिद्धम्।
प्यारे बच्चों, अभी आपने पराग और भूपेश के द्वारा किस तरह से नगर भ्रमणम के विषय में वार्तालाप किया जा रहा था, ये आपने देखा और सुना और निश्चित रूप से आपको समझ में भी आया होगा। तो आइए मैं इसको समझाने का प्रयास करता हूँ। पराग जो है अपने मित्र, पराग अपने मित्र भूपेश से कहता है, भूपेश त्वं भ्रमणाय कुत्र गमिष्यसि? भूपेश तुम भ्रमण के लिए कहाँ जा रहे हो? आ, जैसे आप पढ़ रहे हैं, जब ग्रीष्मावकाश होता है या शीतकालीन अवकाश होता है, उस समय आप लोगों को भी इच्छा होती है ना कि कहीं हम घूम आएं। तो ऐसा ही ये जो दोनों बच्चे हैं पराग और भूपेश, ये भी क्या करते हैं, इनकी भी इच्छा होती है कहीं घूमने के लिए जाएं। तो एक मित्र जो है वो अपने दूसरे मित्र से पूछता है कि तुम भ्रमण के लिए कहाँ जा रहे हो? जब पराग जो है भूपेश से ऐसा पूछता है तब भूपेश कहता है कोरबा नगरम प्रति गमिष्यामि, मैं कोरबा नगर घूमने के लिए जा रहा हूँ, जाऊंगा। मैं को, कोरबा नगर घूमने के लिए जाऊंगा, ऐसा भूपेश कहता है। भूपेश जब ऐसा कहता है तब पराग पूछता है कदा गमिष्यसि, कब जाओगे? जिज्ञासा होती है ना, एक तो कहाँ जाएंगे, कब जाओगे, किसके साथ जाओगे, क्या मेरे लिए भी स्थान है, मैं भी जा सकता हूँ क्या? आप भी अपने मित्रों से पूछते हैं ना, मित्रों के साथ कहीं घूमने के लिए इच्छा होती है ना। तो ऐसा ही आ, पराग और भूपेश भी इस तरह के मित्र हैं, उनके मन में भी जिज्ञासाएं हो रही हैं। तब पराग कहता है कदा गमिष्यसि, कब जाओगे? तब उसको उत्तर देते हुए भूपेश कहता है ग्रीष्मावकाशे अहम गमिष्यामि, अभी नहीं जा रहा हूँ, कब जाऊंगा? ग्रीष्मावकाशे, गर्मी की जब छुट्टियां हो जाएंगी, गर्मी का जब अवकाश होगा, उस समय मैं घूमने के लिए कोरबा नगर जाऊंगा, ऐसा भूपेश कहता है। पराग कहता है केन यानेन, कोरबा तो बहुत दूर है, कौन से साधन से जाओगे? तब भूपेश कहता है, रेल यानेन। रेल यान जो है बढ़िया सुविधाजनक है, इसलिए मैं रेल यान से कोरबा घूमने के लिए जाऊंगा, ऐसा भूपेश कहता है। भूपेश के ऐसा कहने पर पराग कहता है, कोरबा नगरम किमर्थम प्रसिद्धम? कोरबा नगर नाम मैंने तो सुना है, लेकिन यह कोरबा नगर प्रसिद्ध किस लिए है? या तुम कोरबा जाओगे तो आखिर वहां देखना क्या चाहते हो, क्या चीज है जिसको देखोगे? तब भूपेश कहता है, अत्र राष्ट्रीय ताप विद्युत केंद्रमस्ति अतएव प्रसिद्धम। यहाँ कोरबा नगर में राष्ट्रीय ताप विद्युत केंद्र है, इस कारण से कोरबा नगर जो है बहुत प्रसिद्ध है और मेरी भी यह इच्छा है कि मैं उसको देखने के लिए जाऊं, तो इसलिए मैंने ग्रीष्मावकाश में वहां जाने का निश्चय किया है, ऐसा भूपेश कहता है। तो प्यारे बच्चों, अभी आपने देखा नगर भ्रमणम, इस विषय पर एक वार्तालाप जो पराग और भूपेश के मध्य किया जा रहा था। तो ऐसे ही आप भी किसी भी विषय पर अपने मित्रों से वार्तालाप कर सकते हैं। अभी आपने यहाँ पर देखा, जैसे किमर्थम एक शब्द आया है, किम धन अर्थम, किम मतलब होता है क्या और अर्थम का प्रयोग जो है ये अव्यय पद है और इसका प्रयोग जो है के लिए अर्थ में होता है। जहाँ पर भी आपको चतुर्थी विभक्ति का प्रयोग करना हो उस शब्द के साथ में आप अर्थम का प्रयोग कर सकते हैं। जैसे प्रथम पंक्ति में आप देख रहे हैं भूपेश त्वम भ्रमणाय कुत्र गमिष्यसि, तो इसको आप यहाँ पर प्रयोग कर सकते हैं, भ्रमणाय के स्थान पर भ्रमणार्थम कह सकते हैं, भ्रमण के लिए। तो अर्थम का प्रयोग जो है चतुर्थी विभक्ति के पद बनाने के लिए किया जा सकता है। इसी तरह से भ्रमणार्थम, गमनार्थम, दर्शनार्थम, तो इस तरह से और भी अन्य पदों की रचना आप कर सकते हैं। तो निश्चित रूप से आप इन अंशों को आप समझे होंगे। और अब हम आगे बढ़ते हैं और देखते हैं वैद्य रोगी संभाषणम। वैद्य और रोगी के मध्य किस तरह से संभाषण होता है, आइए हम इसका एक नमूना देखते हैं। वैद्य रोगी संभाषणम। वैद्य रोगी संभाषणम। भो मुकुल, त्वं कथम् असि?
अहं कुशली नास्मि।
किम् अभवत्?
ज्वरेण पीडितोऽस्मि।
अहं तु त्वां ज्वरोषधिं दास्यामि।
धन्यवादः महोदयः।
प्यारे बच्चों, अभी आपने सुना वैद्य रोगी संभाषणम, किस तरह से एक वैद्य और रोगी के बीच संभाषण होता है, इसको आपने सुना और समझा भी होगा। निश्चित रूप से जब हमारा स्वास्थ्य ठीक नहीं रहता है, हम रोगग्रस्त हो जाते हैं, तब हमें किसी न किसी वैद्य या चिकित्सक के पास जाना ही होता है। तो जब हम वैद्य या चिकित्सक के पास जाएं तो किस तरह से उनसे हम अपनी बात कर सकते हैं, ये इस संवाद के माध्यम से हमने अभी सुना और इसका अर्थ भी आपको समझ में आया होगा। आइए एक बार पुनः देखते हैं। यहाँ वैद्य और रोगी, रोगी जो है वैद्य के पास जाता है, तब वैद्य जो है रोगी से पूछता है, भो मुकुल त्वम कथम असि। जो रोगी था उसका नाम है मुकुल, उसको देखकर वैद्य जो है पूछते हैं कि मुकुल तुम कैसे हो। तब मुकुल अर्थात रोगी वह कहता है, अहम कुशली नास्मि, मैं कुशल नहीं हूं। भाई हम वैद्य या चिकित्सक के पास कब जाते हैं? जब हमारा स्वास्थ्य ठीक न हो, जब हम रोगग्रस्त हों, तब वैद्य जब पूछता है कि तुम कैसे हो, तब मुकुल जो रोगी है वह कहता है मैं कुशल नहीं हूं, तभी तो आपके पास आया हूं। अच्छा, तब वैद्य कहते हैं किमभवत्, क्या हुआ है, क्या समस्या है। तब रोगी कहता है ज्वर पीड़ितोस्मि, ज्वर से पीड़ित हूं, बुखार से पीड़ित हूं, मुझको बुखार आ रहा है, मेरा शरीर जो है तप रहा है। तब वैद्य कहता है अहम तो त्वाम ज्वरौषधिम दास्यामि, मैं तुमको ज्वर की औषधि दे देता हूं, मैं तुमको ज्वर की औषधि दे दूंगा, इससे तुम ठीक हो जाओगे। अब ऐसा कहे जाने पर और वैद्य के द्वारा औषधि दे दे जाने, दे दिए जाने पर रोगी कहता है धन्यवादः महोदयः। उस वैद्य का धन्यवाद करते हुए रोगी जो है वहां से चला जाता है। तो इस तरह से वैद्य और रोगी के बीच में एक छोटा संवाद, वार्तालाप अभी हमने यहाँ देखा। प्यारे बच्चों, यह जो अंश आया है इसमें आप देखेंगे कुछ व्याकरणिक तत्व, जैसे नास्मि शब्द एक आया है। नास्मि, न धन अस्मि इति नास्मि, यहाँ पर दीर्घ स्वर संधि का प्रयोग हुआ है। आप जानते हैं दीर्घ स्वर संधि कब होता है? जब समान स्वर आपस में मिलते हैं और वह दीर्घ हो जाता है, तब वहाँ दीर्घ स्वर संधि होता है। यहाँ आप देख रहे हैं न, न में अ है और इसके आगे अ आता है, तो अ और अ दोनों मिलकर के आ हो गया, तो इस तरह से नास्मि, न धन अस्मि इति नास्मि बना। क्या, कौन सी संधि? दीर्घ स्वर संधि। ठीक, चलिए इसी तरह से आप देख रहे हैं पीड़ितोस्मि, पीड़ितो और उसके बाद एक एस जैसा दिख रहा है, इसको संस्कृत में अवग्रह कहा जाता है। अवग्रह इसलिए कहा जाता है क्योंकि यह एक अ का रूप है जो वहां छिपा हुआ है, इसको बताने के लिए एस आकार अर्थात अवग्रह लगा दिया जाता है। अब इसका जब हम संधि विच्छेद करेंगे पीड़ितोस्मि तो क्या होगा? पीड़ितः धन अस्मि। यहां पर विसर्ग, ओ की मात्रा जो है पीड़ितो आप देख रहे हैं, वो ओ क्या हो जाता है? वो विसर्ग में बदल जाता है। विसर्ग संधि के नियम में आप इसे पढ़ेंगे। तो पीड़ितः धन अस्मि इति पीड़ितोस्मि। इसी तरह से एक शब्द और आया है ज्वरौषधिम, इसका भी संधि विच्छेद आप करें, ज्वर धन औषधिम। यहां पर अ और ओ के योग से औ ये बना है। तो इस तरह से यहां पर वृद्धि स्वर संधि का प्रयोग हुआ है। ज्वर धन औषधिम इति ज्वरौषधिम। चलिए अब इसके आगे हम संस्कृत व्याकरण विषय वार्तालापः, यह जो अंश है किस तरह से संस्कृत व्याकरण के विषय में दो मित्र आपस में बात करते हैं, यह अंश हम सुनते हैं। तो यह अंश प्रस्तुत कर रहे हैं मणिका और भारती, संस्कृत व्याकरण विषये वार्तालापः।
त्वं किं पठसि?
अहं संस्कृतं पठामि।
संस्कृतस्य कः अध्यायः?
केवलं व्याकरणम् एव।
व्याकरणे एव तव रुचिः।
व्याकरणं तु मह्यम् अतीव रोचते।
व्याकरणं तु भाषायाः आधारभूतं भवति।
त्वं सत्यं कथसि।
अधुना अहं चलितुम् इच्छामि।
उपविश पेयं पीत्वा गच्छ।
क्षम्यताम् इदानीं गच्छामि।
प्यारे बच्चों, अभी आपने सुना मणिका और भारती को संस्कृत व्याकरण के विषय में वार्तालाप करते हुए। इनके द्वारा क्या वार्तालाप किया गया, क्या बातचीत की गई, ये आपको समझ में आया। निश्चित रूप से इन दोनों के द्वारा जो बातचीत किया गया उसका विषय था व्याकरण, संस्कृत व्याकरण। व्याकरण जो होता है वो किसी भी भाषा की जान होती है।
भाषा का यदि हम अच्छे से अच्छा प्रयोग करना चाहें तो निश्चित रूप से इसमें व्याकरण जो होता है ये बहुत महत्वपूर्ण होता है। इसलिए आप चाहे किसी भी भाषा का अध्ययन करें, आप संस्कृत का अध्ययन करें, अंग्रेजी का अध्ययन करें, हिंदी का अध्ययन करें, व्याकरण की अच्छी जानकारी आपको होनी चाहिए। क्योंकि जितना ज़्यादा आप पढ़ेंगे, जितना ज़्यादा व्याकरण पढ़ेंगे, उतनी आपकी भाषा समृद्ध होगी। इसलिए अधिक से अधिक व्याकरण पर आप भी जोर दीजिए, अधिक से अधिक व्याकरण को पढ़ने पर अपना मन लगाइए। तो देखते हैं मणिका और भारती किस तरह से व्याकरण के विषय में आपस में बातचीत किए हैं। मणिका कहती है, दोनों सहेलियां हैं, त्वं किम पठसि, तुम क्या पढ़ रही हो? तब भारती कहती है, अहम संस्कृतम पठामि, मैं संस्कृत पढ़ रही हूँ। मणिका कहती है, संस्कृतस्य कः अध्यायः, संस्कृत का कौन सा अध्याय पढ़ रही हो, ऐसा पूछती है। तब भारती कहती है, केवलम व्याकरणम एव, मैं केवल व्याकरण ही पढ़ रही हूँ, कोई दूसरा अध्याय नहीं पढ़ रही हूँ, किसी पाठ को मैं नहीं पढ़ रही हूँ, मैं केवल व्याकरण के अंश को ही पढ़ रही हूँ, ऐसा भारती कहती है। तब मणिका कहती है, व्याकरणे एव तव रुचि है, व्याकरण में ही तुम्हारी रुचि है, ऐसा पूछती है। तब भारती कहती है, व्याकरणम तु मह्यम अतीव रोचते, व्याकरण तो मुझे बहुत अच्छा लगता है, आपको भी अच्छा लगता है ना? हाँ, निश्चित रूप से व्याकरण को पढ़ना भी चाहिए, समझना चाहिए, अधिक से अधिक अभ्यास करना चाहिए, क्योंकि संस्कृत में जो व्याकरण है वो पूरे सूत्रों पर आधारित है। जिस तरह से आप गणित में सूत्र पढ़ते हैं, उसी तरह से संस्कृत का जो व्याकरण है पूरी तरह से सूत्रबद्ध है। इसलिए संस्कृत को परिनिष्ठित भाषा कहा जाता है। किसके कारण से? व्याकरण की समृद्धता के कारण से। तो मणिका कहती है, व्याकरणम तो भाषायाः आधारभूतम भवति। व्याकरण जो होता है वह किसी भी भाषा का आधार होती है, ये आधार है। भारती कहती है, त्वम सत्यम कथयसि, तुम सत्य कह रही हो। निश्चित रूप से, इसीलिए तो मैं भी व्याकरण अधिक से अधिक अध्ययन करती हूँ। मणिका कहती है, अधुना अहम चलितुम इच्छामि, बहुत अधिक समय हो गया, अब मुझको अनुमति दो, मैं यहाँ से जाना चाहती हूँ। ऐसा जब मणिका कहती तो भारती कहती है, उपविश्य बैठो, पेयम पीत्वा गच्छ, कुछ पेय पी कर जाओ, जलपान ग्रहण कर लो, उसके बाद चली जाना। तब मणिका कहती है, क्षम्यताम इदानीम गच्छामि, मुझे अभी क्षमा करो, फिर कभी आऊंगी तब मैं जलपान ग्रहण करूंगी, इस समय मुझे जाना है, मुझे जाने की अनुमति दो। ऐसा कह करके मणिका जो है वहां से चली जाती है।
तो प्यारे बच्चों, हमने अभी इस वार्तालापः पाठ के अंतर्गत विभिन्न अंशों के माध्यम से कैसे मित्रों के साथ, छात्रों के साथ, गुरु शिष्य के साथ या उद्यान में, पर्यावरण के विषय में, खेल के विषय में, माता पुत्र के संदर्भ में या नगर भ्रमण के संदर्भ में, वैद्य रोगी के संभाषण में या दो मित्रों के द्वारा संस्कृत में किस तरह से वार्तालाप, व्याकरण के विषय में किस तरह से वार्तालाप किया जा सकता है, इसके विषय में बहुत सारी जानकारियाँ हमने प्राप्त की। ये केवल एक नमूना मात्र है, इसके आधार, यह एक आधार है हमारे लिए कि हम किसी भी विषय पर इस तरह से हम बात कर सकते हैं। तो बात करने के लिए आवश्यक है आप अधिक से अधिक शब्द जानें, शब्दों का प्रयोग किस वाक्य में किस तरह से किया जाता है, इसको जब हम भली भांति जान लेंगे तो निश्चित रूप से एक सार्थक वार्तालाप करने में समर्थ होंगे। प्यारे बच्चों, अभी हमने अध्ययन किया संस्कृत व्याकरण विषय वार्तालापः इस अंश का। आप इस अंश को समझ गए और किस तरह से वार्तालाप करना है या किया जाना है, इसके विषय में आपकी समझ विकसित हुई होगी। तो आइए इस अंश पर आधारित कुछ प्रश्न परि, विभिन्न परीक्षाओं में पूछे जाते हैं। जैसे वाक्यों में क्रियापद को पहचानना। अभी जैसे कुछ वाक्य यहाँ जो आए हैं, इन वाक्यों में यदि आपको क्रियापद को पहचानना है, पहले तो क्रियापद कौन सा है ये पहचानना है, फिर क्रियापद का रूप क्या है ये पहचानना, ये दो तरह का प्रश्न आता है। तो इन सभी वाक्यों में आप देखेंगे, जैसे प्रथम वाक्य है पठसी, यह क्रियापद है। द्वितीय वाक्य में पठामि, यह क्रियापद है। इसी तरह से आप देखेंगे रोचते, भवति, कथयसि, इच्छामि, गच्छ, गच्छामि, ये सभी क्या है? ये सभी क्रियापद हैं। तो परीक्षा में इस तरह का प्रश्न पूछा जाता है कि क्रियापद को किसी भी वाक्य में क्रियापद को पहचानना। एक। दूसरा, कभी-कभी क्रियापद को रेखांकित कर दिया जाता है। जैसे प्रथम वाक्य देखते हैं, त्वम किम पठसी। अब पठसी को यहाँ रेखांकित कर दिया गया। अब इसका रूप हमको पहचानना है, तो कैसे पहचानेंगे? सबसे पहले तो ये देखना है कि मूल धातु कौन सा है। मूल धातु है यहाँ पठ। लकार कौन सा होगा? तो लकार है यहाँ पर लट लकार, वर्तमान काल। पुरुष कौन सा है? पुरुष देखते हैं, देखिए अब इसका सरल सूत्र आप जानते हैं, तीतः अंति सीथ थ आमी आवा आमः, ये प्रत्यय लगते हैं किसमें? लट लकार में। तो यहाँ पर प्रत्यय का प्रयोग हुआ है सी का। सी का प्रयोग क्यों हुआ है? क्योंकि वाक्य का जो कर्ता है वो क्या है? वो मध्यम पुरुष एक वचन का है। त्वम युष्मद का रूप है। इसको भी आपको जानना है कि जैसे त्वम बना है तो त्वम कहाँ से आया। इसका रूप मूल शब्द है युष्मद, युष्मद से शब्द बना है त्वम।
त्वम युवाम यूयम, इस तरह से इसके रूप बनते हैं। तो यहाँ पर पठसी जो है ये लट लकार मध्यम पुरुष एक वचन का क्रियापद है, ये आपको पहचानना है। इसी तरह से पठामी, इसका भी मूल धातु क्या है? मूल धातु है पठ, पठ मतलब पढ़ना, यह है उत्तम पुरुष एक वचन का क्रिया रूप। इसी तरह से रोचते कहते हैं। देखिए संस्कृत की बात करते हैं तो संस्कृत में धातुएं जो है दो प्रकार की हैं, एक है परस्मैपदी धातुएं और दूसरे हैं आत्मनेपद की धातुएं। तो रोचते तो जो धातु का रूप आया है ये रुच धातु जो आत्मनेपद का है, इसका लट लकार प्रथम पुरुष एक वचन का रूप है। रोचते रोचेते रोचनते, इस तरह से इसका रूप बनता है। धातु है रुच, तो रुच धातु लट लकार प्रथम पुरुष एक वचन का रूप है रोचते। इसी तरह से भवती, यह जो क्रिया रूप है, धातु रूप है, इसका मूल धातु है भू, भू का रूप बनता है भव, फिर इसके आधार पर रूप चलते हैं। तो जब धातु रूप में जाते हैं तो लट लकार में आते हैं, तो भवति भवतः भवंती, भवत यह पहला ही शब्द है, अर्थात प्रथम पुरुष एक वचन का यह रूप है भवती। तो भू धातु लट लकार प्रथम पुरुष एक वचन, ये भवती का आ, रूप है। इसी तरह से हम देखते हैं कथयसी, कथ धातु है, ये उभयपदी धातु है, इसके रूप जो है आत्मनेपद और परस्मय पद दोनों में चलता है। यहाँ पर प्रयोग जो पद है वो है परस्मय पद। कथयसी, सी का प्रयोग हुआ है, मतलब ये मध्यम पुरुष का है और एक वचन का है। कथ धा, मूल धातु है कथ, लट लकार, मध्यम पुरुष एक वचन का रूप है कथयसी। इसी तरह से इच्छा में, इच्छ धातु इच्छा करना, और यहाँ पर मी लगा है, आमी आवाह आमा आप पढ़ते हैं प्रत्यय, कहाँ लगता है ये? बिल्कुल सही है, ये लगता है उत्तम पुरुष में। तो आमी का प्रयोग हुआ है यहाँ पर, ये लगेगा उत्तम पुरुष एक वचन। इच्छ धातु लट लकार उत्तम पुरुष एक वचन का रूप है इच्छा में। इसी इस तरह से हम देखते हैं आगे गच्छ, गच्छ का रूप कहाँ बनेगा? गच्छ का मूल धातु है गम, लकार है लोट लकार, पुरुष मध्यम पुरुष एक वचन। इसी तरह से गच्छामि, मूल धातु गम, लटलकार, उत्तम पुरुष, एक वचन। तो प्यारे बच्चों, इसी तरह से किसी भी वाक्य में कोई भी क्रियापद आता है तो उसका रूप क्या बनेगा ये आपको जानना और समझना है। तो इसके लिए निश्चित रूप से आपको जो धातु रूप हैं ये आप पढ़ेंगे, समझेंगे, तब इन चीज़ों को आप जान पाएंगे और विभिन्न वाक्यों में इसका प्रयोग करते हुए एक सार्थक वार्तालाप करने में आप समर्थ होंगे। तो चलिए, आप निश्चित रूप से ये जो पाठ हमने पढ़ा वार्तालाप, इसके माध्यम से आप विभिन्न विषयों पर अपने मित्रों के साथ या समाज में किसी के साथ भी वार्तालाप करने में समर्थ और सफल होंगे। इन्हीं शुभकामनाओं के साथ धन्यवाद।